बिलने से ये बड़ी खबर सामने आ रही है आपको बता दे कि नवनीत कालरा को कोट से जमानत मिली है ओक्सिजन कंसंट्रेटर काला बाजारी का आरोपी है नवनीत कालरा कालरा को एक लाग के नीजी मुचलके पर जमानत मिली है शिराग गोठी एसोसियेट एडिटर हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए है शिराग क्या जानकारी मिल रही है एक लाग के नीजी मुचलके पर जमानत मिली है नमनित कालरा को जिसी साकेट कोट में आज चुनवाई हुई थी कि नुक्तान हुआ और ऐसे पेंडमिस के दोरां काला बजारी की गई लेकिन डिफेंस की दली उनका सासा के कहना था कि इस मामले में जो नीजी लोग के उनको दिया गया फ्लाक जो तरकार को जिय अधा किया जा रहा है और तार्था किसी तरह की काला बजारी नहीं कि अगर ऐसा होता तो जी एस तिक नहीं किया जाता इसके लाबा यह भी कहा गिया कि चार आरूपियों को पहले इसमें जवानत में पुकित हैं ऐसे महीं कोई ऐसा मामला नहीं है जो देश की तुरक्षा से जोड़ा हो तमाम वह कि गई आर्गुमेंट के दौरान दोनों पफ्टों की जलीले सुनी अदालत में और अदालत में इस मामले में अब नमनी चालरा को बेल डेडी है और यह कहा है कि वो एक लासा निकी मुचलका जो है वो जमा कराएंगे साथ में दो स्क्राइटी और इंशोर करेंगे यह तर अदर यह कहाता है कि उनको रेगुलर बेल मिल गई त्वोरे मामले में लेकिन इडवेस्टिएशन अभी ब्रांट इसकी कर रही है पांसाथ जादा चानुट्रशन में रहेते गाना ताकि यह तर इस अश्याव तर अधा आरुकियों ने आ आमामारी के समय में और इसे में जो जो ज़ुरतमन रपने तब तर चैंडर के बेशे गए और जो ज़ुरतमन से आउस्टीज उनी को चिए गए लेकिर प्रेक्टिकल अपरोच इस पूरे मामले में कि कही नखे लोगों की मदद भी होई क्योंकि थे पंडमिक तो अप्सिजन कॉंसेंटर ने बॉत ने बहु नवनीत कालवरा उन्हें एक लाग के निजी मुचलके पर जमानत मिली है। नवनीत कालवरा उन्हें पर जमानत मिली है। नवनीत कालवरा उन्हें पर जमानत मिली है। नवनीत कालवरा उन्हें पर जमानत मिली है। नवनीत कालवरा के पास कोई लाइसेंस नहीं था, वो एक होटल मालिक थे, होटल चलाते थे। तो ऐसे में वह आखिटकर यह जो इन्हें क्यों बेच रहे थे। जिसके बाद वह जो वकील है नमनीत कालवरा के उनकी तरफ से कहा गया कि वह सरकार आम लोगों की मदद करना चाहते थे। नमनीत कालवरा उन्हें उन्हें निजी कंपनी के तौर पर चीन से एक कंस्रेंट्रेटर मंगाये थे और भारत में इने बेच आता। जिसके बाद वह जो लोगों में बाटे थे और इसका एक ट्विट जो है अदालत में पेस किया गया। हाला कि कोट की तरफ से सकता ही दिखाते हैं ये कहा गया कि आप इस बयान सल्मान खान को बीच में लाके अपने जो अपराद है उससे बच नहीं सकते हैं हाला कि कोट ने साफ कर दिया कि ये जो केस है आगे चलेगा जो जांच है वो आगे बढ़ती रहेगी लेकिन आज शुक्रिया संदेप इस नमाम जानकारी के लिए तो फिलाल आपको बता दे कि ऑक्सिजन कंसेंट्रेटर मामले में जो रोपी पाई गए थे नवनीत कालरा उन्हें एक लाग के निजी मुचलके पर जमानत मिल गई है लेकिन तमाम बाच्वीत के बाद ही तमाम शर्तों के बा के लिए भाग के लिए तमाद के लिए औरूभ लाग के लाग कि अथा चैनिख लएफव है.